है hallo everyone welcome back to my channel destination video में नहीं निया देख रहें स dough ihrer channel मैंने मिस्तार ने तो कैसे हैं आप सब लोग सब ठीक्टाक हैं और आज की इस वीडियो में मैं आज आप लोगों के लिए ले रहे हैं गायह हे तो जल्दी समय चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और बेल का इकन को भी जरूर प्रेस कीजिए का उससे यह होगा कि मेरी हम नहीं जितनी भी आने वाली वीडियोस है उनका नोटिफिकेशन ज कर लेते हैं तो यहां पर मैंने एक फलफी ब्रश लिया है उसकी हल्प से मैं यह हुदा प्रो के पैलेट में से लाइफ ब्राउन कलर के शेयर अपलाई कर लोंगी अपनी क्रीस में तो आज हम बात करने वाले हैं काशिव सर के आई मेक पर तो आज आज के यह वाली वीडिय यहां पर मैंने ब्लैक शेयर लिया है इसको बेंड़ आउट कर लूगी जैसे के हर वीडियो में मैं आप लोगों को बिल्कुल इजी स्टैप के साथ तो आज वीडियो को तो मुझे और बीज़ाद अच्छा लगता है और आप लोगों का प्यार मुहबत आप लोग जब प बात आप लोगों को बताती हूं कि आप लोगों को बहुत ही असानी से काशिफ सर का आई मेक अप लुक जो है वो क्रियेट कर सकते हो और इन दिवानों के लिए आज यह वाले स्पेशल वीडियो लेकर आई हूँ होफुली कि आप लोगों को बहुत ज़ला पसंदाएगी ब्लै कलर का शेड लेकि इसको मैं अच्छे से ब्लैंड आउट कर लूँगी यहां मैंने स्कॉर्स टेप यूज की है तो यह ऑप्शनल है अगर आप नहीं करना चाहते तो आप ना करें अगर करना चाहते हैं तो आप कर भी सकते हैं तो इसको अच्छे से ब्लैंड आउट क हार्ष लाइन आप लोग को नजर आरी है इसको भी हम लोगोंने फिनिश करना ठीके इसकी जो फिनिशिंग आएगी ना वह बहुत अच्छे आएगी सूँ आपढ़कों को बहुत ही एजी और असान तरीकिसा अपड़ों को मेकिप करना सिखाती और मेरे बाबब जो आप लूब हुझा सब्सक्राइब करना है जल्D से कर इस अभी चांधी तो आप लोग जो है वो मिरे इंस्ट्राग्राम पे भी मुझे जरूर फॉलो कीज़ेगा वहां पे भी में न्यू अपडेट्स जो हैं मैं डालती रहती हूं और ब्यूटी टिप्स के हवाले से और आप लोगों की जह हैं मैं क्वेस्टन का आंसर भी दूँंगी इसको लेना है बस मैंने कोई कट क्रीस नहीं की है आप लोगों की असानी के लिए आप लोगों को बता रही हूं और आप इस शेड की जो है वो पिगमेंट जो है मेरे आइस पर चेक कर सकते हो कि बहुत ही अच्छा सा शेड है और काशिफ सर के जो आई मेक अप होते हैं उन में जितनी भी कलर कॉम्बिनेशन होते हैं वो बहुत ज़्यादा कमाल की होती है मुझे बहुत ज़्यादा रिसेंटली बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंके उनकी कलर कॉम्बिनेशन जह है वो ही बहुत ज़्यादा आसम है और उनका मेक अप जो है वो बहुत ही घजब का लगता है अखीर लगता है मैं क्या कहूं इसकी तरीफ में तो गाइस बहुत ही अच्छा लगता है मुझे और आप लोगों ने भी कॉमेंट्स करके बताना है जो लोग काशिव सर के आई मेक अप लुक के बहुत जादा दिवाने हैं तो वो लोग जरूर मुझे कॉमेंट्स कीज़ेगा नीचे मुझे पढ़के बहुत जादा अच्छा लगेगा तो इसी तरहां से आपने थोड़ा थोड़ा से शेयड लेना है एक ब्लैंड करना है और थोड़ा थोड़ा सा ही प्रॉडक लेजेगा ज़ादा मत लेजेगा यहां पर मैं यूज करने वाली हूँ ग्लीटर जो कि डायमोना का बुहती कमाल का ग्लीटर है इसको अपलाई करने से यह होता है कि यह एक जगह पर ही स्टिक हो जाता है यह वाटर पूफ भी है और आप लोग जब इसको लगाओगे अपलाई करोगे ना तो यह कहीं भी नही आरहा है जैसे हम लोग करते हैं ना वैसे ही यह बना हुआ है वैसे ही मैं इसको प्लाइ कर लूँगी जैसे कि आपको वीडियो में नजर आ रहा है और आप देख सकते हों कि बहुत ब्यारे से लोक आ रही है लेकिन अभी यहां तनेरी के लूप कंप्लीट नहीं हुए है यहा इनर को भी हाइलाइट कर लूँगी और अपनी ब्राउस को भी अच्छे से मैं हाइलाइट कर लूँगी ठीक है और कुछ भी इसमें मुश्किल नहीं है बस आप लोगों को थोड़ी सी प्रैक्टिस की जरूरत है एक बार दो बार आप करोगे तो आपका आई मेकब बहुत अच्छा हो देगा स्रेट यहां पर मैं ले रही हूं वाइट पेंसिल जो करेड़ी के लेरी हूँ लेकिन आज मैं पैंसल से अपलाय नहीं करूँगी यहां पर मैं ब्रॉष की साइट से अपलाय करूंगे इस से रिजल्ड यह हो बहुत झामाल का पार था जो लोग कहते है कम्माल का लग रहा है मैं खुद ही आज अपने मूँ मिया मिटू बन रही हूं लेकिन ऐसी बात नहीं है आप लोगों को भीर जल्चर वह सामने नजर आ रहा होगा कि कैसा लग रहा है मेरा आई मेकप लुक आप लोगों ने भी देखा होगा देखी होगी मेरी वाली वीडिय करने वाली हूं बहुत ही कमाल का यहां पे ब्राउन कलर का आईशेड़ो और इसको मैं अपने लोवर लैश लाइन के नीचे अपलाई कर लोगी जैसे कि आपको मेरी वीडियो में निज़र आ रहा है आपको इसब चोटा सब ब्रेश ले सकते हो लेकिन चोटा ही ब्रेश हो अगर आपको अपने वाली होगी हैं और अच्छे से यहां पर मैं मस्कारा आपलाई करने वाली हूं बहुत एकमाल का हैंड़ इकमाल का इसको अपर लोवर लैश लाइन पर अच्छे से कोड़ कर दूंगी जैसा कि आप लोग मेरी वीडियो में देख रहे हो आप कोई सब मसकारा यूज़ कर सकते हो, कोई भी ब्रैंड का कर सकते हो, लेकिन आप लोगों ने अपर लेश लाइन को और लोवर लेश लाइन को बिल्कुल नहीं भूलना, अगर आप अपलाई कर लोगे अच्छे से, और फिर आप आई लेशे अपलाई करोगे ना, तो आपकी आई मैंने अपलाई कर ली हैं, I hope कि आज की ये वाली वीडियो आप लोगों के लिए हल्थ फुल रही होगी, और फाइनली लोग आप लोग देख सकते हो, कितनी गमाल की आई हैं, और फॉलो कर लीजे मेरे इंस्टाग्राम के पेज पेज और डेस्टिनिशन ब्यूटी 99 के ना ज़रूर रिप्लाइ करूंगी, और जल्दी से जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल्दी से मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देजे, और इस वीडियो को लाइक और शेयर किये बगार आप लोगों नहीं जाना नहीं है, ठीक है, और मुझे कॉमेंट् वीडियो में तब तक के लिए अपने धेर सारा ख्याल रखेगा, और मुझे भी दुआओं में जरूर याद रखेगा, तब तक के लिए टेक केर और अला पीस, बाबाई